हेलो एवरिवन यूथ पावर एसोशियेशन प्रेजेंट कर रही है जल है तो कल है दो हजार इकिस इसमें सेवन नेशनल लेवल ओनलाइन कॉंपेडिशन रखे गए हैं इसमें आप जीच सकते हैं अट्रेक्टिव प्राइजेस और सर्टिपिकेट्स एट डोर स्टेप वाव सूपर तो चलिए डिटेल्स जान लेते हैं कॉंपीटीशन की बात करें तो यहां पे क्वेज, ड्रॉइंग, पोयम रेसिटेशन, पोयम राइटिंग, शॉर्ट वीडियो, मार्किंग फॉर, वाटर कंसर्वेशन, रिपोल्टिंग, सेल्फी और मीम मेकिंग एलाउड है Youth Power Association Under National Awareness Campaign on Water Conservation in October 2021 से रिलेटेड इस कॉंपीटीशन को प्रेजेंट कर रहे हैं जिसमें थीम है, जल है तो कल है, क्योंकि आज के समय में पूरा वर्ल्ड वाटर क्राइसिस से जूज रहा हैं और ग्राउंड वाटर लेवल इस फॉर्लिंग डे बाई डे बाकी इसका पूरा डिस्क्रिप्शन आप स्क्रीन पर देख सकते हैं क्विज कॉंपिटीशन को ओनलाइन गूगल फॉर्म पर हेल्ड किया जाएगा ड्राउंग कॉंपिटीशन के वोट्स होंगे ओन इंस्टाग्राम पोईट्री राइटिंग कंड़क्ट होगा ओन फेस्बुक पोयम रेसिटेशन ओन ओफिशियल यूट्यूब चैनल शॉर्ट फिल्म ओन वाटर कंसर्वेशन अलसो ओन यूट्यूब सेल्फी ओन ओफिशियल फेस्बुक पेज एंड मीम मेकिंग ओन ओफिशियल फेस्बुक पेज एप्लिकेशन प्रोसेस की बात करें तो क्विज में आपको गूगल फॉर्म में रेजिस्ट्रेशन करना है जो कंप्लीटली फ्री है और 16 ओक्टोबर तक आप कर सकते हैं वैब लिंक टू रेजिस्टर ये आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और इस लिंक में आपको वाट्सब ग्रूप का भी लिंक मिलेगा तो उसको भी जॉइन कर ले पाटिसिपेंट्स को अपनी अंत्री जल है तो कल है टॉपिक पर जॉइंग राइट्ग विडियो अफ को पोयम मेकिंग शॉट्पिल्म or by explaining about nearby located reservoir with ideas of leak solutions of its conservation making theme related to spreading awareness about water conservation होनी चाहिये you have to send your entries with name, address, mobile, number, class, school, college and date of birth इस email पर ypa4india at the rate gmail.com या आप entry को whatsapp भी कर सकते हैं 8 2 9 9 2 5 2 7 9 1 सभी वीडियो और फिल्म्स मैक्सिमम 3 मिनट की होनी चाहिए इस प्रतियोबिता को दो कटेगरी में एनाउंस किया गया है फॉर यूट पहली है जूनियर कटेगरी 14 से 20 साल और दूसरी है सीनियर कटेगरी 21 से 29 साल यहाँ पे तीन बिनर्स सेलेक्ट किये जाएंगे और उन्हें अट्रेक्टिव प्राइज़ और सल्टिफिकेट दो रिश्टेप पर मिलेगा और सभी पार्टिसिपेंट्स को इस सल्टिफिकेट दिया जाएगा सेल्टि कॉम्पिटीशन में आपको अपनी फोटो को इस हैश्टेग के साथ पोश्ट करना है और टेग करना है वाई पी एफ और इंडिया को ऑन देयर परसनल सोशल मीडिया वाइल कंसर्बिंग अ रिजर्व ओयर नियर देम और प्लांटिंग और टेकिंग अ सेल्फी नि के साथ इमेल या वाटसब पर भेजना है सेलेक्शन प्रॉसेस क्विज हैल्ड होगा गूगल फॉर्म पर ऑन 20 ऑक्टोबर एट 12.30 पीम क्विज का लिंक वाटसब ग्रूप में सेंड होगा एक दिन पहले विच विल ओपन एट 12.30 पीम ऑन ऑक्टोबर 20 इस प्रत योगित में टोटल 25 MCQs will have to be answered in time limit of 10 minute. Each correct answer के लिए एक अंक आप को दिया जाएगा और उनमें से ही टॉप 3 participants को award price के लिए सेलेक्ट किया जाएगा. रिजल्ट आप्टोबर 26 को declare होंगे. नोट वैविलिंक आफ गूगल फॉर्म सिर्फ 10 मिनाट ओपन रहेगा जिसमें आपको 25 questions आंसर करने हैं. स्लेवस आप स्क्रीन पर इसको देख सकते हैं. Now for drawing, poetry writing, poem, recitation, short film and meme making. बिनर्स तीन राउंड में on merit basis decide होंगे. इसको भी आप स्क्रीन पर केरफुली चेक कर सकते हैं. पीपल्स चॉइस राउंड में voting के लिए important conditions. Phase 2 organize होगा through online voting by general public on social media written in front of competitions. पहला drawing competition जो Instagram पे होगा. submission आप कर सकते हैं 16 October तक voting 19 October को सुभे 10 बजे से लेकर 26 October को दुपहर 1 बजे तक चलेगी और result 27 October को 3 बजे दुपहर में announce होंगे. poetry writing on Facebook लाश्ट डेट है 16 voting process है 20 October सुभे 10 बजे से 27 October दुपहर 1 बजे तक और result 28 October को दुपहर 3 बजे डिकलेः होगा. poem recitation on YouTube लाश्ट डेट है 16 voting process 21 तारिक को सुभे 10 बजे से 28 तारिक को दुपहर 1 बजे तक और result announce होगा on 29 at 3 p.m. short film maximum 3 मिनट on YouTube लाश्ट डेट है 16 voting process 22 तारिक को सुभे 10 बजे से 29 तारिक को दुपहर 1 बजे तक होगा और result 30 तारिक को दुपहर 3 बजे announce होगा. meme making on Facebook लाश्ट डेट है 16 voting process 23 से 30 तक चलेगा और result announce होगे on 31. selfie on Facebook लाश्ट डेट है 16 voting process है 24 से 31 तक और result announce होगे on 1 नवंबर. voting में जिस post पर सबसे आदा likes और comments होंगे उसे winner बनाया जाहेगा. likes और comments इस basis पे count किये जाएंगे आप देख सकते हैं. one person सिर्फ एक ही बार comment कर सकता है. likes और comments सभी competitions में separately count होंगे. seven contestants will be finalized from all. कोई भी queries हो तो आप in options के तुरू contact कर सकते हैं. last one I would like to say that कि ये बहुत unique initiative हैं और ऐसे rare competitions बहुत मुश्किल से मिल पाते हैं. उमीद है आपको मेरी ये कोशिस पसंद आई होगी. तो as usual इस वीडियो को लाइक करें, जादा से जादा शेयर करें और अपना feedback comment section में देना ना भूलें. साथ ही चैनल को subscribe करके bell icon को all पे click करें. तो मिलते हैं फिर एक new informative update के साथ. Till then, ओक के बार, thanks for watching, thanks to everyone.